Welcome to YouTube my channel. जैसा कि आप सभी को हिंदी के 12 महत्वपूर्ण क्वेश्चन बताएंगे जो कि सभी कंपटीशन में कारगर रहेंगे। स्टार्ट करते हैं। इनमें से कौन सी रचना अवधि में नहीं है? Option A Madhumalti, option B Kavitavali, option C Padmavat, option D Hans Jawahir. इसमें से आंसर सही होगा विद्यार्थियों option B Kavitavali. Next question पर चलते हैं। अशुद्ध शब्द छांटिए। ऑप्शन ए दूसरी, ऑप्शन बी पहली, ऑप्शन सी पांचवी, ऑप्शन डी द्वितीय। इसमें से आंसर सही होगा विद्यार्थियों ऑप्शन सी पांचवी। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। द्वित्व का प्रयोग किस शब्द में नहीं हुआ है? ऑप्शन ए कुत्ता, ऑप्शन बी वल्गा, ऑप्शन सी सच्चा, ऑप्शन डी बग्गा। तो इसमें आंसर सही होगा विद्यार्थियों ऑप्शन बी वल्गा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। वह कौन सा शब्द है जो प्रायः बहुवचन में प्रयुक्त होता है? ऑप्शन ए छात्र, ऑप्शन बी नक्षत्र, ऑप्शन सी देव, ऑप्शन डी प्राण। इसमें सही होगा विद्यार्थियों ऑप्शन डी प्राण। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। निम्न में से अघोष व्यंजन है। ऑप्शन ए र, ऑप्शन बी स, ऑप्शन सी ग, ऑप्शन डी है। इसमें से सही आंसर होगा विद्यार्थियों ऑप्शन बी स। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। मैंने यह कुर्सी सौ रुपए की खरीदी है, इस वाक्य में दोष है। ऑप्शन ए क्रिया का, ऑप्शन बी परसर्ग का, ऑप्शन सी विशेषण का, ऑप्शन डी क्रिया विशेषण का। इसका सही आंसर होगा विद्यार्थियों ऑप्शन बी परसर्ग का। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। लकीर का फकीर होना क्या कहलाता है? ऑप्शन ए परंपरावादी होना, ऑप्शन बी झाड़ फूक पर विश्वास करना, ऑप्शन सी सरल जीवन यापन करना, ऑप्शन डी आडंबर विरोधी होना। इसका सही आंसर होगा विद्यार्थियों ऑप्शन ए परंपरावादी होना। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। उन्नीस बीस होना। ऑप्शन ए एक का दूसरे से कुछ अच्छा होना, ऑप्शन बी पक्षपात करना, ऑप्शन सी अत्यधिक अंतर होना, ऑप्शन डी बाह्य समानता और आंतरिक विषमता। इसका सही आंसर होगा विद्यार्थियों ऑप्शन ए एक का दूसरे से कुछ अच्छा होना। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। वारिद का पर्यायवाची शब्द है। ऑप्शन ए चंद्रमा, ऑप्शन बी बिजली, ऑप्शन सी कमल, ऑप्शन डी बादल। इसमें सही आंसर होगा विद्यार्थियों ऑप्शन डी बादल। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं।
स्वर रहित र का प्रयोग हुआ है। ऑप्शन ए पुनर्निर्माण में, ऑप्शन बी त्राटक में, ऑप्शन सी ट्रक में, ऑप्शन डी शत्रु में। इसका सही आंसर होगा विद्यार्थियों, पता हो तो तुरंत कमेंट में बताएं। पुनर्निर्माण में, यानी ऑप्शन ए सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अन्वेषण का संधि विच्छेद होगा। ऑप्शन ए अनु प्लस एषण, ऑप्शन बी अनु प्लस ऐषण, ऑप्शन सी अन प्लस वेषण, ऑप्शन डी अनव प्लस एषण। इसका आंसर होगा अनु प्लस एषण। करेक्ट। ध्यान से पढ़िए, कंपटीशन में अवश्य क्वेश्चन पूछे जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। महात्मा में कौन सा समास है? ऑप्शन ए कर्मधारय समास, ऑप्शन बी बहुव्रीहि समास, ऑप्शन सी तत्पुरुष समास, ऑप्शन डी अव्ययी भाव समास। आपको वीडियो पसंद आएगा तो लाइक कर देना, साथ ही शेयर कर देना। इसका आंसर सही होगा ऑप्शन ए कर्मधारय समास। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो बहुत अच्छी बात है। Thanks for watching. हम आपसे कामना करते हैं कि आप हमसे हमेशा खुश रहें। धन्यवाद। प्रणाम।